असलाम लेकुम दोस्तों उमीद है आप सब फैरियत से होंगे मैं हूँ मौमद आकिप और इस रत में मौजूद हूँ कैसल मस्दीद में राइट साइट पर मस्दीद है और लेप साइट पर मेरे बैक साइट पर अगर आप देखे हर तरह चीड के खुशूरत खुशूरत से द्रक बड़े बड़े द्रक और बारिश का टाइम है मारगला के जो पहाड़ी है वो बादलों में घेरी हुई है माशाआला इस साइट पर ये मस्दीद है यहाँ पर सुबहों का तकरीबर आठ बज़रे पबलिक ना होने के बराबर है मस्दीद में यूँके नमास के खानी भी जगा जगा खड़ा हुआ यह एक चोटा सा पार्क यहां पर बना हुआ है इर्द गिर्द चीड के दरखते हैं उनके पीछे बड़े-बड़े से पहाड जो जिनकी जो चोटियं हैं वो बादलों में है देखें इसकी जो चोटियं वो नजर नहीं आ रही है पैसल मस्जिद की यह दूसरी वीडियो है फर्स्ट वीडियो मैंने इसके अंदर से मस्जिद का चोटा सा एक जीव रिकॉर्ड किया क्योंकि मस्जिद अभी बंध है लेकिन जो गेट पर थे रिक्वेस्ट करके मैंने उपर से शीशे में से ही एक व्यूर्ड कर लिया था लिकिन यहां पर एक बहुत ही पुर्सकून वियू है माशाओला चीड के दरखतों पर ये फूल भी माशाओला काफी सारे लगे हुए मेरे ख्याल में इस वक्त इसके फ्लावरिंग का टाइम है और इसके अपर काफी सारे फूल आए हुए है माशाओला ये तेज हवा में पत्तों की आवास सुनें सुभानला माशाओला काफी तेज हवा चल रही है और इस तेज हवा में पत्तों की आवास एक अलग ही पूर सकून माहूल बना रही है और ये चीड पर काफी सारे फूल लगे हुए है और ये सेंटर में काफी बड़ा ये तलाब बना हुए है और इस साइड पर मार्गला की खुबसूरत पहाडया, I think so ये ही मार्गला के पहाड़ी रहे हैं, यह आगे जाके मार्गला के पहाड़ी स्टार्ट होती है तो इन््छादा यहां से अब नेक्स्ट जो प्रेस है वो डाइनो वेली है इस्लामबाद में तो इन्शालला डाइनो वेली का भी एक चोटा सा विलोग आपके साथ मैं शेयर करूँगा तो ये वीडियो अगर अच्छी लगी है तो मेरे चैनल एक्यू गार्डन को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा इन्शालला मिलते हैं अगली वीडियो में अला हाफिज असलाम अलेकम रहमत अलाह